हेलो एबरीबर मेरे ग्रील आई चेल्म आपको अबस्ट पहता हुआ और जो यह आज की वीडियो है तो वह एक कुछ यूनिक प्लांट पर है जो मैंने वेड़र में आपको दिखाए दे और समर में भी दिखाए थे वह आज इसी पर है और कुछ इस समय के रहने सीजन के मैं और हुआ को इस वीडियो में दिखाने वाली हूं आई ये लाष्ट टक बने रहे मेरे साथ और यह फोलॉक्स में भने हुए मेरे यह दो-3 चालर के तो यह भी खुशूरत है घाड्निया सुगंधराज गंदराज भी वोलते हैं से कई सारे नाम है इसके और बिरकुर मुझे तो ये कमल जैसा ही लगता है और इतना बायट जब खिलता है ने इतना वाइट होता है और इसके कैसे पंखडिया घूमी हुई सी यह पढ़ी नेची कबल की तरह यह पत्या फैल जाती है इसके गुडल का इसमें कलिया भी बने होए कापी सारी और जे वी खिलता है तो कितना बड़ा हो जाता है डॉबल पेटल का है कलर में प्यारा सा है यलो कलर है और दो तीन दिन पहले थोड़ा थोड़ा ऐसे खेलने लगते हैं और तीसरे या दो या तीन कवी ऐसे अरहर पंखुडी में जितने की पत्तिया होती है हर पत्तियों में इसमें ये फ्लोवर देता और ये क्रीपर होता है तो यह तो यह कितना सुदर बढ़़ है कापी सारी कुछ मेरे सधावाहर के प्लांटे कितनी सुदर ब्लूमिंग है यह में हैं चारों तरफ से इस पर फैले होएं है कि अ कि हचा पिंक कलर है पिंक भी नहीं कुछ पीच कलर है ये पीच और पींक का मिक्ष महँत Centralर बहुत प्यारा अ szabee और यह ये रानी कलर है यह इँआ अच्छा कर रहा है कितना अच्छा क्लिओम कर रहा है और काभी सारी है छोटा सव हाई लेट likes है रिफ कर रही है किutने सुन्दर यह देखें काफी फूल आयोगे इस पे ब्लाट काफी छोटा सा है और यह रोज बनते रहते जड़ते रहते काफी सारे और एक रैड कलर का है मेरे पास है तो हाइबरेड यह लेकि यह थोड़ा सा पुराना यह बड़ा हो गया है इस पे भी कई सारे खेले रहते वह पर क्योंकि इसमें यह बड़ा है थोड़ा सब और एक है मेरा लिली का इस पे प्यारे लग रहे हैं और यह देखो यह इस लोगा कितना सुन्दर अब इसमें अलग लग से ऐसी बन गए चुटी-चुटी में प्यारे लग रहे हैं कि यह वाला है देखो यह बजे इंटा और ब्ल लाइट परपल कह सकते हैं पिंकी भी कह सकते हैं इसको यह बड़ा सुन्दर फ्लॉवर है इस दिवी कल्यां थी पिंच कर देती तो यह देखो इस पे कितने सारे फूल आए कि कई सारे प्लाट मेंने कहीं पेंचेंग की तो अच्छे कि अंहों ने यह देख़ें यह मेरा देंथ यह से और रानी और वाइट को कितना अच्य है और इसपी फूल इतना भर ऴर के दे रहा है कितने सारे फूल पूरे प्लांट पर कूल ऑप से कम 40-45 इस पर फूल के तो यह दिखो और जगे खाली नहीं है और जहां जगे खाली है तो समझो वहाँ पर यहां पर यहां पर मैंने निकाल दिया इस पैंड हो चुगा था क्योंकि वो निकालने जरूरी होते हैं जिससे वो नई ब्रांचेज निकले और नियो नियो बट्स बने यह प्लांड जो देख रहे हैं आप यह डैलोस पर्मा नाम है इसका और यह यमन में और साउधी अरवी सभी कुछ जगई में पाजाता तो यह ऊची चोटा सा फूल ने इसलिए इसके लेके आई खूपषोर असक्रेख बट्स पर इसे लेक्टव और चोटी-च्च्च छोटी-च्च्च्च यह कितने तो फ्री शारे मिंयों यह तो इसकी लीप्स हैं और इसमें लुश यह कि ये चूबते नहीं तो ये हलका सा बहुत सॉप्ट कता थे इसमें और बड़ी तेजी से फ्यालता है गंदे में वासकेट में लगा सकते हैं गंदेल में लगा सकते हैं इसको तो यह уз細़ हो सब क्यामा तूर्स है पहल समका यह बैंगनी और कुछ यह मजेंटा कलर का देगी मुझे इस तरह के पर्मानेंट प्लांट बहुत ही पसंद और कितना खूसरत सब फूल आया वेज पर आप भी देख सकते हैं और यह आजकल पूरा भराव है यह पर्मानेंट होता है और सारी गर्मियों में यह खिलता रहता ह समय तो इस तरह के अगर प्लान मिलते हैं तो इनको जरूर करी दे काफी बड़ा फूल है पींग कलर का गुलाब का और यह भी आधा अधूरा खिला हुआ है और जब पूरा खिल जाएगा तो बहुत बड़ा फ्लोगा रही है और इसको देखो मैंने पीची से सपोर्ट दे रखिए नए तो यह गिर जाता है और यह जब खेलेगा यह काफी बड़ा फूल है । हई भूआ ええ कि नगया नगया को यह भी खुबसूरत क्लों लाइए देखए गजानीया पे सारी खुबसूरत ही होते और गजानिया पर सबस्ट automatism और वेशे और कुछ बनी हुए खेलेुए धार विपार यहार criminal कि अंवर दोआरे और नेना तक अर बंच इसकी काफि सारी बंच बंजाती इनकी तना प्यारा लग रहा है का भी खुरसुरत लग रहा है दो छुन्या है इसमें एक मेहरों मेर और एक पियां सरे हैं बहुत प्लांड यह जेलो को लग और बीच में रेट कितना फ्यार लग रह खुरसूरत और इस आइस प्लांट कहते हैं और यह देख इतना सारा फ्लू बढ़ा है इस पर काफी सारा आए है और भी कई सारे प्लांट है मेरे पास आइस प्लांट यह भी एक तरह का हिविश्कश होता है और इसका नाम एविट नल जुम का रेड टाइगार चाहिने लेंटर कही नामों से जा ना होता जो हमारे नोर्मली यह विश्क शूते हैं इस तरह के यह दिन चलता और यह प्लांट पे कई दिन तक चार दिन तक कम सब्सक्राइं तो इसलिए काफी सारे इस पर फूल बने रहते हैं यह देखो पही सारे मेरे इसमेंगी बने हुए है और का यह जो है यह मैंने न प्लांट भी जरूर लिए है और यह समें इतना खूबसूरत लग रहा है सबी ब्रांच पे फूलों से लदा हुआ है यह कितना और यह दस दिन रहता है उसके बाद यह फिर शुरू हो जाता है इस पे बड़्स कलियां बनने शुरू हो जाती है और फिर फूलों से ऐसे खिला रहता है बहुत ही खूबसूरत लगता है और यह देखो एक एक है जितनी भी ब्रांच है छोटी वड़ी सभी मेर फूल यह लड़े हो जब हो इrobi है अर्राथ को इतना खुस्व बिखेरता है वी को दिन में तो हल्की कुछ हो रहती है और रात को इसमें बहूत कुछ सोरही झालर गbay अgens इसक्या इसकर टे अमक्त वी इतना प्यारा लगते हैं है बशुरत पूर लगते हैं इसके यह बंचों में आते हैं तो एक इधर है बंच इसका और पहले इतने बड़े-बंच के लिए इस पर यह भी मेरे पास कई सारे हैं इसे आप गुलाब बोली नहीं सकते हैं लेकिन यह रियल में गुलाब है तो इसके देखो कुछ इस तरह के पैटल खुलते हैं जैसे इसके अंदर कुछ यह गोल-गोल है इसके अंदर इस तरह से यह दो पत्या यह किदर लीप है और इक दर और इस तरह से यह बंध है तो इस इसके सारे बड़ी बड़ी पेटल होते हैं इसके तो यह इस तरह यह खुलते हैं इसके बहुत ही खुबसुरत लगता और यह डवल शेड में है येलो और रैड का दूलाब के प्लांट वैसे तो मेरे दूप भी रखे रहते हैं बगर यह जो दूपायर की तेज दूप होती है जब फूल खिल जाते पूरे तो मैं इसको दूपायर की दूप से बचाने के लिए इसको और देखे इनका चांद नी किसी ने सही रखा रहा कितना वाइट फ्लो पर देखो कि अधर बीए प्लां छोटे बहुत बड़ा नहीं है और कितना खुबसूरत सा फूल है और यह दिखें मुसांडा का प्लांट प्लोर प्लांट तो यह भी कितना खुबसूरत की लिए है इसको मैए गंटा की दूप देती हम वैसे तो यह चाया में चल जाते तो तो इस पे सुवे सुवे धूप आती है और मेरा एक ये वाला इविसकास है जिस पे हैवी फ्लावरंग होती है ये देखो ये ओरेंज कलर का है और ये डबल पट्टल का है भरा हुआ तो ये बहुत ही खुबसूरत लगता है तो इस पे इतने बड़े-बड़े फूमल होते है और ये देखे सदावार पर भी खुबसूरत वाइट कलर का फूल खिला हुआ है और ये भर भर की फूली संग गर्वियों में दे रहा है और ये पिंग कलर का ये देखो सदावार ऊपर ये उपर टौक पर कितने सारे फूल लगे हैं इस पे ये देखे ये लिलीज में खिली है ये थाइलान्ड लिली है तो इस पे भी काप्री फूल आ रहे हैं ये देखो कितने खूपसरा से अभी ये खिलने ही वाला है ये वह दो-तीन दिन प्लांक पर टिक जाते हैं ये भी अच्छे होते हैं तो इन्हीं का मुसमीं ये सारी बर स खुबसूरत लग रहे एक अपसारी अब ये दिखाय तो ये बहुत ही खुबसूरत है और ज्यादे नहीं दिखाऊंगा पहले दिखा चुक है भी बीच में और ये दिखिए ये जैश्मीन का ये भी भरवर की फूल इसमें अब खिलने वाले हैं तो देखे कितने खुबसुरत फूल है और ये आपने वीडियो देखी मेरी और ये आपको कैसी लगी और अच्छी लगी तो लाइक करें, कॉमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाश्ट तक बने ने कि लिए, थैंक यू